हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे 20 से पच्चीस हजार के अंदर आने वाले लैपटॉप्स के बारे में, बेस्ट लैपटॉप्स के बारे में, जिनका बजट बहुत ही कम है। काफ़ी लोगों ने कमेंट किया है कि 20 से पच्चीस हज़ार का बजट है, इसके अंदर बेस्ट लैपटॉप के बारे में बताइए। सो उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंदर जो भी मैं लैपटॉप लेकर के आया हूं वो अमेजोन के ऊपर 22 से छब्बीस हजार के बीच में वेरी कर रहा होता है, जिसका जिस टाइम बेस्ट रेट है वो प्राइस देख करके आप उसको बाय कर सकते हैं। ये इस रेंज के अंदर कौन से सही लैपटॉप हो सकता है, हम बहुत कुछ का उम्मीद नहीं कर सकते क्योंकि बजट हमारा कम है और प्राइसेस बहुत बढ़े हुए हैं पिछले दो सालों से। तो इसके अंदर क्या बेस्ट हो सकता है, कौन से लैपटॉप बेस्ट हो सकते हैं, वो लैपटॉप मैं लेकर के आया हूं जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं। तो आइए समझते हैं कि वो कौन-कौन से लैपटॉप हो सकते हैं। पांच लैपटॉप के बारे में बताऊंगा, उन पांचों के बारे में आप लोग देख करके जाएं। तो उन पांचों के अंदर पहला जो लैपटॉप है वो है आसूस का, ये आसूस वीवोबुक 14, यानी इसका स्क्रीन का जो साइज है वो 14 इंच है। जिनको स्टैंडर्ड साइज 14 इंच पसंद है वो इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं। इसके अंदर सबसे पहले अगर हम प्रोसेसर की बात करें तो वो Pentium silver N five zero three zero processor लगा हुआ है। तो एक्चुअली ये जो प्रोसेसर है, जिनको ऑनलाइन काम ज़्यादा करना है वो इस बजट के अंदर बहुत अच्छा ये प्रोसेसर हो सकता है जो इस लैपटॉप के अंदर लगा हुआ है। तो जिनका प्रायोरिटी ऑनलाइन है ज़्यादा से ज़्यादा वो इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं। और ये लैपटॉप काफ़ी थिन एंड लाइट वेट है, काफ़ी प्यारा, काफ़ी खूबसूरत है। दो साइड से बेजल भी बहुत ही कम है, इसका कलर सिल्वर है। और इसके अंदर रैम की अगर हम बात करें तो फोर जी बी रैम है। चूंकि बजट कम है तो इससे ज़्यादा हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। वन टी बी हार्ड ड्राइव है, विंडोज़ 10 के साथ में ये आएगा और 1.5 के जी मात्र इसका वेट है, क्वाड कोर का प्रोसेसर है इसके अंदर। तो कुल मिला जुला करके जो इसका बजट है, बजट के अंदर ये लैपटॉप ठीक ठाक है। बजट आपका है ही कम और ऑनलाइन प्रेफरेंस ज़्यादा है आपका, तो आप इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो लैपटॉप है वो है एचपी का एचपी 15 एंट्री लेवल। इसका जो स्क्रीन साइज है वो 15.6 इंच है। तो जिनको बड़ी स्क्रीन चाहिए, 15.6 इंच चाहिए, वो इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर की अगर हम बात करें तो A M D three zero two zero E इसके अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है। तो बजट के हिसाब से ए एम डी का ये प्रोसेसर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे देगा। फोर जी बी रैम है, वन टी बी हार्ड ड्राइव है, विंडोज़ 10 होम के साथ में ये आएगा। जेट ब्लैक कलर है।
बहुत ही ज़्यादा अगर आप इसका डिटेल्स देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर जरूर जाए, वहां पर आप पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। पूरी डिटेल्स बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। और बाकी जो है इसका करंट प्राइस भी आपको पता लगेगा, क्योंकि ये प्राइस जो है हमेशा अप एंड डाउन होता रहता है। लिंक पर जाएंगे तो उस वक्त क्या प्राइस है वो आपको पता लगेगा। तो जिनका बजट कम है, ब्लैक कलर चाहिए, फुल स्क्रीन साइज चाहिए, तो वो इसे भी बाय कर सकते हैं। ये भी इस बजट के अंदर आने वाला काफ़ी अच्छा लैपटॉप आपके लिए हो सकता है। उसके बाद अगला जो है वो है आसूस का 15.6 इंच के अंदर ही 14 इंच चाहिए तो जो पहला मैंने बताया वो आप बाय कर सकते हैं। 15.6 इंच चाहिए अगर आसूस के अंदर तो ये आप बाय कर सकते हैं। इसका मॉडल काफ़ी अच्छा है, बड़ा ही थिन एंड लाइट वेट है और इसके अंदर इंटेल सेलेरॉन लगा हुआ है एन फोर जीरो टू जीरो। ये सेलेरॉन का काफ़ी अपग्रेडेड वर्जन है प्रोसेसर का। तो चूंकि बजट कम है तो आपको लेना ही ये पड़ेगा। 15.6 इंच के अंदर अगर AMD चाहिए तो पिछला आप HP ले सकते हैं, अगर इंटेल ही चाहिए तो आपको सेलेरॉन के साथ जाना होगा, जो आप ये ले सकते हैं। सेलेरॉन का जो है एन फोर जीरो टू जीरो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है अगर बजट के हिसाब से देखा जाए तो। और इसका प्लस पॉइंट एक और है कि फोर जी बी रैम के साथ में जो है इसके अंदर टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी मिल रहा है, जिसकी वजह से इसका परफॉर्मेंस जो है काफ़ी बेस्ट हो जाएगा, काफ़ी बेटर हो जाएगा। रीजन क्या है कि एस एस डी इसके अंदर लग जा रही है। बाकी अगर इसको आप लेते हैं, ज़्यादा स्टोरेज की ज़रूरत है आपको तो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं, लेकिन जिनको स्टोरेज चाहिए लैपटॉप के अंदर ही वो वन टी बी वाला ले सकते हैं, वन टी बी हार्ड ड्राइव वाला ले सकते हैं। लेकिन ये एस एस डी की वजह से कहीं ना कहीं इसका परफॉर्मेंस आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़ करके मिलेगा। बाकी विंडोज़ 10 के साथ में ये आएगा और काफ़ी स्लिम है, आप इसको भी ले सकते हैं। बाकी सभी के अंदर जो कनेक्टिविटी है, जो इनपुट आउटपुट पोर्ट है, वो सब जो रिक्वायरमेंट है आज के डेट में वो सारे के सारे मिल रहे हैं। ये फालतू वीडियो लंबी होती है इसीलिए मैं उसके बारे में बात नहीं करूंगा। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो है वो है लेनोवो का। लेनोवो का आइडिया पैड स्लिम 3, ये भी आपको सेलेरॉन ही है, यानी कि N four zero two zero Celeron ये भी है। 15.6 इंच स्क्रीन इसका भी है। इसका एक अलग अपना मॉडल है, एक अपना अलग ही खूबसूरती है, थिन एंड लाइट वेट भी है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं। बड़ा ही खूबसूरत लैपटॉप है, एचपी की तरह ही है। आप सेलेरॉन में लेना है तो आप एचपी चाहिए तो एचपी ले सकते हैं, लेनोवो चाहिए तो लेनोवो का ये वाला मॉडल आप बाय कर सकते हैं। फोर जी बी रैम के साथ two fifty six G B S S D इसके अंदर आपको मिल रहा है। अगर सेलेरॉन में ही आपको वन टी बी चाहिए तो आप एचपी का ले सकते हैं, जो कि मैंने दिखाया। अगर उसी के अंदर सेलेरॉन के साथ में ही आपको अगर एसएसडी के साथ चाहिए, टू फिफ्टी सिक्स एसएसडी के साथ, तो आप ये वाला लेनोवो का मॉडल ले सकते हैं। बड़ा ही एसएसडी की वजह से इसका परफॉर्मेंस इनहेंस हो जाएगा। विंडोज 10 के साथ में ये आ रहा है। 1.7 केजी वेट है इसका, तो लाइट वेट भी है और ये काफ़ी अच्छा खूबसूरत मॉडल है, आप इसको भी बाय कर सकते हैं। अंत में लास्ट में अगर हम बात करें तो लेनोवो का ही ई फोर्टी वन, ये थोड़ा सा ओल्ड मॉडल है।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये थोड़ा सा ओल्ड मॉडल है, वेजल इसके साथ में आपको मिलेगा। स्क्रीन इसकी जो है 14 इंच है और साइड में आपको बेजल देखने को मिलेगा। थोड़ा सा मॉडल इसका ओल्ड है, लेकिन इसका कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी बेहतर है। रीज़न उसका ये है कि ये A M D A nine है। ए नाइन का परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं ये आई थ्री से मिलता जुलता आपको परफॉर्मेंस मिलता है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस मिलता है। तो जिनको बजट में काफ़ी सस्ते में ये भी करीब वही बाईस पच्चीस के अंदर मिल जाता है, तो काफ़ी कम बजट में अगर परफॉर्मेंस की ज़रूरत है तो आप इसको ले लें। ए नाइन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे देगा। फोर जी बी रैम के साथ में वन टी बी हार्ड ड्राइव आपको मिल रही है। विंडोज़ टेन होम के साथ में ये आ रहा है। वन ईयर वारंटी के साथ में ये मिल जाएगा। थोड़ा सा वेजल के साथ में आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा, दोनों साइड में, तीनों साइड में आपको वेजल देखने को मिल जाता है। तो ये आपको देखने को, लेकिन परफॉर्मेंस इसका चूंकि ए नाइन है तो परफॉर्मेंस आपको ये बेहतर देगा। तो इस तरीके से पांच लैपटॉप थे दोस्तों, जिनमें से जो आपके बजट के हिसाब से जिस वक्त आप ले रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, करंट प्राइस के लिए आप वहां पर जाएं, देखें, जो आपके हिसाब से सही हो वो आप इसको बाय कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर वीडियो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि हमारी सारी वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूँ। आपका दिन शुभ हो।